Hey guys, myself Kinjal, welcome back to my channel. Guys आज के वीडियो में आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ हैवी वाले ड्रेस मटेरियल्स है, कुर्ता सेट्स है, दुपट्टा है, गोटापत्ती वाले वेलवेट के सब कुछ मिक्स कलेक्शन है। सारों की Buying Links आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। My Haul Store करके लिंक होगी, उस पर क्लिक करोगे तो सारा कलेक्शन खुल जाएगा और उसके थ्रू ही आप अमेज़ोन पे जाके यही वाली प्रोडक्ट आप बाई कर सकते हो। ये सारा जो कलेक्शन है वो अमेज़ोन का है। वेडिंग सीज़न जो है वो लाइक स्टार्ट हो गई, अराउंड द कॉर्नर भी बोल सकते हैं, तो उसके ध्यान में रखते ही आज का वीडियो जो है वो मैं शेयर करने वाली हूँ। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। सबसे पहला जो है वो दुपट्टा है और जो मुझे बहुत पसंद आया था, मैं देख रही थी कुर्ता सेट, तभी देखते देखते ही मेरी नज़र में जो है वो मेरी नज़र जो है वो दुपट्टे पे पड़ी, तो मैंने सोचा कि बहुत अच्छा है तो शेयर किया जाए। तो ये कुछ इस तरह का है, वेलवेट प्लस गोटापत्ती के कॉम्बिनेशन में है और मुझे बहुत पसंद आया आया था तो मैंने ले लिया। इसको आप बहुत मतलब कि बहुत टाइप से बहुत वे में इसको यूज़ कर सकते हो, मल्टी वे में, वाइट कलर की अनारकली के साथ और कोई कलर की अनारकली के साथ। इसको वेयर करने के बाद इवन आपने प्लेन अनारकली भी पहनी होगी ना तो पूरी अनारकली का या पूरे कुर्ते का जो लुक है ना वो चेंज हो जाएगा। इवन आप इसको लहंगे के साथ भी वेयर कर सकते हो। तो वेलवेट ऐसा है ना कि क्लासी लुक देता है और मुझे पर्सनली वेलवेट पसंद है। साथ ही में गोटापत्ती है तो हैवी सा लुक आ जाता है। तो आप देखोगे ना तो चारों तरफ दुपट्टे की बॉर्डर में ऐसा गोटापत्ती वाला आपको वर्क देखने को मिल जाता है। बीच बीच में ऐसे गोटापत्ती वाला वर्क किया गया है और वेलवेट का फैब्रिक है, लंबाई चौड़ाई अच्छी खासी है। इवन सर्दियों में जब भी शादी की सीज़न होती है ना, इसमें आप ऐसा दुपट्टा वेयर करते हो ना तो वेलवेट का कपड़ा कैसा होता है कि ठीक होता है, तो आपको जब गर्मियों में गर्मियों के सीज़न में जब पहनोगे तो थोड़ी सी गर्मी लगेगी, बट सर्दियों में ये वो जो है ना वो सर्दियाँ भी कम करेगा, मतलब आपको ठंडी भी कम लगेगी इसको वेयर करोगे। इसको एज ए शॉल भी आप स्टाइल करके वेडिंग में जा सकते हो। तो इसको आप बहुत सारी वे में यूज़ कर सकते हो दिमाग लगा के, तो वर्थ इट है, डेफिनेटली मल्टी वे में यूज़ किया जा सकता है। बहुत ब्यूटीफुल एक कलर भी मरून कलर का है कि हर आउटफिट के साथ और हर किसी के साथ जाएगा ही जाएगा। पूजा में आप इसको यूज़ कर सकते हो, घर में पूजा रखी है, वेडिंग्स है, अभी ठंडियों में कहीं पे वेडिंग में जाना है तो स्वेटर पहन के अच्छा लगता नहीं है, फ़ोटो अच्छे आते नहीं है, तो इस टाइप का दुपट्टा भी आप रैप कर लोगे ना अपनी बॉडी के अराउंड तो भी आपको ठंडी कम लगेगी। सो दैट्स वाई मैंने इसको शेयर किया है और आई थिंक इसकी प्राइस अफोर्डेबल थी, तो इसके लिए बिग थम्स अप है, डेफिनेटली आप ले सकते हो। उसके बाद जैसे मैंने बताया वैसे ही कि मैंने ड्रेस मटेरियल्स भी लिए हैं और मैंने हैवी कुर्ता सेट भी लिए है। तो सबसे पहला जो है वो कुछ इस तरह का है, इसमें आई थिंक uh, क्या बोलते हैं वो फोट ये इस तरह के कार्ड दिए हैं, लेकिन ये जो है वो मैंने जो मंगवाया है उसका फ़ोटो नहीं है, कैटलॉग टाइप के जो आते हैं वो। मैंने जो मंगवाया है वो गाउन मंगवाया है हैवी सा रेड कलर का, जो पूरा आपको ओपन करके दिखाती हूँ।
बहुत ब्यूटीफुल है और ट्राई करूँगी कि लाइक कि स्टिच करवा के ही दिखाऊँ। अभी पॉसिबल नहीं था, इसीलिए मैं जो है वो ऐसे ही दिखा रही हूँ। ये देखिए, ये रेड कलर का है, इसके अंदर आप देखोगे रेड कलर का और इसका फैब्रिक जो है वो नेट का है। इसके अंदर जो है वो embroidery and red stone work किया गया है। यहाँ पे रेड पोटली बटन्स आपको देखने को मिल जाएंगे। इस तरह का इसका नेक आएगा। ऊपर से नीचे तक आप देखोगे ना तो फ्रंट स्लिट मिल जाएगी आपको। ये स्टिच होने के बाद इसको वेयर करोगे बहुत ब्यूटीफुल लुक लगेगा। ये फ्रंट स्लीट यहाँ पे आपको मिलती है। इस तरह के लाइनिंग के साथ का है, अंदर आपको इस तरह के साटिन टाइप की लाइनिंग भी मिल जाती है। और नीचे तक और नीचे इस तरह का बॉर्डर मिलती है, कट टाइप की आपको बॉर्डर मिलती है फ्रंट में। इस तरह का लुक आएगा, लाइनिंग के साथ का है। स्लीव की हम बात करते हैं तो स्लीव भी पूरी हैवी आपको मिलती है वर्क वाली, लाइक ये इस तरह से आप जब स्टिच करवाओगे ना, ये स्लीव है तो यहाँ पे बहुत हैवी सा ये वाला जो वर्क है वो स्लीव में आएगा, जिसमें एम्ब्रॉयडरी एंड स्टोन वर्क किया गया है। बैक साइड इसकी आप देखोगे तो बैक साइड में नेट का जो है ऊपर का फैब्रिक और अंदर आपको साटिन का फैब्रिक देखने को मिल जाता है और नीचे तक आपको इस तरह की लाइनिंग वगैरह मिल जाती है। बहुत अच्छा है, डेफिनेटली जा सकते हो। इसके साथ जो इसका बॉटम है क्या है वो हम चेक करते हैं। या स्कर्ट शरारा स्कर्ट के साथ का है एक्चुअली में ये जो है, और मे बी स्कर्ट जो है आपको फुल्ली स्टिच मिलता है। यस, फुल स्टिच स्कर्ट मिलता है और ऊपर का जो है सेमी स्टिच मिलता है, जिसको आपको साइड में से थोड़ा सा स्टिचिंग वगैरह करवाना होगा। तो वेस्ट जाएगी एक्सेल तक आपकी साइज़ है तो वहाँ तक के आपको जाएगी। और इसमें भी ऊपर का जो फैब्रिक है वो नेट का है और अंदर का जो फैब्रिक है वो साटिन का है। एम्ब्रॉयडरी की गई है। ऊपर से नीचे तक आप देखोगे तो कुछ इस तरह का लुक आता है। आगे से और पीछे से पूरा एम्ब्रॉयडरी वर्क वाला आपको इसमें स्कर्ट मिलता है और दुपट्टा भी आया है इसके साथ, तो दुपट्टा भी हम देख लेते हैं। दुपट्टा आई थिंक शिफॉन का है। हाँ, दुपट्टा जो है वो ब्राइट रेड कलर का शिफॉन का मिलता है और पूरा प्लेन है, बिकॉज की कुर्ता एंड मतलब कि इसका जो ऊपर का है वो कुर्ता और स्कर्ट जो है वो पूरा हैवी है। तो दुपट्टा आपको जो मिलता है ना वो शिफॉन का इस तरह का मिलता है। चारों तरफ आपको ऐसी रेड वाली फैब्रिक की ही बॉर्डर मिलती है और पूरा प्लेन है। लंबाई चौड़ाई अच्छी खासी है, तो दुपट्टा छोटा नहीं लगने वाला है। उसके बाद एक और मैंने ड्रेस मटेरियल लिया है और ये मुझे बहुत पसंद आया है पर्सनली, ये बहुत अच्छा है। ये लाइट पीच पिंक कलर का है, चिकनकारी है, सीक्वेंस वर्क भी है। जो कलर का जो कलर का आप देख रहे हो ना ड्रेस मटेरियल, वही कलर की सीक्वेंस लगाई गई है पीच कलर की, तो इसकी वजह से बहुत अच्छा लुक आता है। जब स्टिच होगा ना तो बहुत अच्छा लगेगा। मेरी ब्लॉग वाली चैनल पर मैं ट्राई करूँगी कि इसको स्टिच करके आपको पहन के दिखाऊंगी, ताकि आपको पता चले। वैसे भी चिकनकारी जो है ना वो ऑल टाइम फेवरेट है और यार कभी भी पहनो इसका ट्रेंड नहीं जाता। और पहनने के बाद है ना अलग ही लुक आता है इसका। और ऊपर से जॉर्जेट में है तो ज़्यादा अच्छा लगता है। तो इसमें आप देखोगे ना तो पीच कलर का है, चिकनकारी वर्क है इसके ऊपर, सीक्वेंस वर्क भी पीच कलर का मिल जाता है। ये टॉप का है, फ्रंट पूरा का पूरा ऊपर से नीचे तक हैवी हो जाएगा। और नीचे आप देखोगे ना तो नीचे इस तरह की कट बॉर्डर टाइप का लुक आएगा। जब स्टिच होगा ना तो ये लॉन्ग स्ट्रेट कट कुर्ती जैसा लुक आएगा नीचे जब ये स्टिच होगा तब। और बैक साइड आप देखोगे तो बैक साइड पूरी प्लेन रहेगी ऊपर से नीचे तक। बहुत अच्छा है, ब्यूटीफुल है, मुझे पर्सनली ये बहुत पसंद आया। इसके साथ जो आया है ना वो क्या है लाइक कि हाँ नीचे बॉटम के लिए आपको जो है वो पीच कलर का कपड़ा दिया गया है जिसको आप बॉटम स्टिच करवा सकते हो उसके लिए। अदरवाइज़ अब तो रेडीमेड जो ट्राउज़र प्लाजो मिलते हैं उसके साथ भी आप इसको वेयर कर सकते हो, लेकिन इसके लिए ये कपड़ा दिया गया है और अच्छा खासा दिया गया है, ऐसा नहीं कि छोटा दे दिया है तो लाइक कि होगा या नहीं होगा। अब अगर आपकी आप थोड़े भी हेल्दी हो ना तो भी हो जाएगा। और दुपट्टा भी पूरा हैवी चिकनकारी वाला मिलता है इस तरह से पीच कलर का। इसका फैब्रिक भी जॉर्जेट का है और इसके ऊपर आप देखोगे तो यहाँ पे सीक्वेंस वर्क किया गया है। बीच में भी आप देखोगे ना तो sequence work and chikankari work मिल जाता है। जॉर्जेट का है, अच्छा पूरा हैवी वाला है। जब ये जो पूरा का पूरा ड्रेस है ना वो रेडी होगा ना तो उसके बाद इसका लुक अमेजिंग आएगा। तो वर्थ इट है डेफिनेटली, इसके साथ आप जा सकते हो। उसके बाद मैंने लिया है एक कुर्ता सेट प्लस दुपट्टा है और ये भी बहुत ब्यूटीफुल है, फ़ोटो में बहुत अच्छा लग रहा था। सिल्क का है, रियल में भी अच्छा आया है। ये देखिए पर्पल कलर का है, इस तरह से है सिल्क का। और इसको भी आप वेडिंग्स वगैरह में, फेस्टिवल में पहन सकते हो, वैसा है। नेक में आप देखोगे तो यहाँ पे वाइट कलर की एम्ब्रॉयडरी की गई है और पर्पल कलर की एम्ब्रॉयडरी मिल जाती है। आर्टिफिशियल मिरर वर्क है नेक में इस तरह से। और स्लीव में देखोगे तो स्लीव में भी आपको आर्टिफिशियल मिरर वर्क मिल जाता है, एम्ब्रॉयडरी है और इसका फैब्रिक जो है वो सिल्क का है। अच्छा खासा है, लुक वाइज बहुत अच्छा लगेगा, हैवी सा लुक आएगा और थोड़ा सा जो है शाइन करने वाला फैब्रिक है इस तरह से। लॉन्ग स्ट्रेट कट है, नेक में और स्लीव में आपको एम्ब्रॉयडरी मिल जाती है। अदरवाइज जो है बाकी पूरा प्लेन कुर्ता है। बैक साइड आप देखोगे तो ऊपर से नीचे तक प्लेन मिलता है इस तरह से। इसके साथ जो आया है वो प्लाजो है। तो वेस्ट में आप देखोगे तो फ्रंट में आपको ऐसा बेल्ट और बैक साइड आपको ऐसा इलास्टिक मिल जाता है। ये भी सिल्क का पर्पल कलर का है इस तरह से और ट्राउज़र कम प्लाजो बोल सकते हैं वैसा है। नीचे आपको इस तरह की बॉर्डर मिल जाती है जिसमें मिरर वर्क एंड एम्ब्रॉयडरी जो वर्क जो है वो किया गया है, जैसे कुर्ते में नेक, नेक में किया गया है वैसा ही। और इसके साथ जो दुपट्टा आया है वो पिंक कलर का आपको मिलता है, वो भी अच्छा है, हैवी वाला है। क्योंकि बॉर्डर वगैरह लगाई गई तो लुक पूरा हैवी आएगा। यहाँ पे साइड में आप देखोगे तो इस तरह की सिल्वर वाली बॉर्डर्स लगाई गई है, ट्रायंगल वाली इस तरह की पिंक कलर का है, सीफॉन का है, बीच में से पूरा प्लेन है और चारों तरफ ऐसी बॉर्डर मिल जाती है आपको लगाई गई इस तरह से।
ये देखिए। तो मस्ट है बट डेफिनेटली इसको भी आप ले सकते हो। उसके बाद का जो मैंने आ, लिया है ना वो भी बहुत ब्यूटीफुल है। येलो कलर का है, इसको आप हल्दी वगैरह में भी पहन सकते हो, वैसा है। अनारकली है रियोन के। येलो कलर के रियोन के अनारकली दुपट्टे के साथ है। अंगरखा स्टाइल की यहाँ पे आपको पैटर्न और गोल्डन बॉर्डर लगाई गई मिल जाती है। और यहाँ पे आप देखोगे तो यहाँ की नेक की जो डिज़ाइन है ना, ये वाली, वो इस तरह की डिज़ाइन मिल जाती है। स्लीव में आपको ऐसे गोल्डन बॉर्डर्स वगैरह मिल जाती है। ए लाइन अनारकली है। साइड में आपको ऐसे बहुत ही बड़े वाले लटकन मिल जाते हैं येलो एंड पिंक के कॉम्बिनेशन में। और नीचे की तरफ़ आप देखोगे तो नीचे भी आपको जो है वो इस तरह की बॉर्डर्स वगैरह लगाई गई मिल जाती हैं। बैक साइड आप देखोगे इसमें तो बैक साइड जो है ऊपर से नीचे तक कुछ इस तरह का लुक आता है और बैक साइड भी नीचे की तरफ़ आपको ऐसी बॉर्डर मिल जाती है। ए लाइन है, इसमें मैंने एल साइज़ ली है, रियोन का फैब्रिक है, सॉलिड कलर बोल सकते हैं वैसा ही है। और इसके साथ जो दुपट्टा आया है वो पिंक कलर का ऐसा सिल्क का मिलता है। कलर कॉम्बिनेशन येलो पिंक का अच्छा लगता है। वेडिंग के लिए, हल्दी के लिए आप इसके साथ डेफिनेटली जा सकते हो। इस तरह की यहाँ पे गोल्डन बॉर्डर मिल जाती है, साइड में ऐसे टेसल्स है, इसके ऊपर इस तरह की डिज़ाइन की गई है। ये जो गोल्डन प्रिंट्स आती है ना, वैसी प्रिंट्स की गई है दुपट्टे में। दुपट्टे का फैब्रिक जो है वो सिल्क का है। ऊपर से नीचे तक आप देखोगे तो इस तरह का लुक आता है इसका। तो दुपट्टा भी अच्छा खासा है और कॉम्बिनेशन आप देखिए yellow and red sorry pink का कॉम्बिनेशन बहुत ब्यूटीफुल लग रहा है। तो ये वाले कुर्ता सेट के साथ भी आप जा सकते हो, इसके लिए भी बिग थम्स अप है। और मैंने जो कुर्ती पहनी है उसका वीडियो होपफुली आ गया होगा तो लिंक मिल जाएगी, अदरवाइज़ थोड़े ही दिन में आ जाएगा। सो स्टे ट्यून्ड। आज के वीडियो में यही था। इनमें से कौन सा वाला कुर्ता या ड्रेस मटेरियल जो भी है वो पसंद आया है वो भी बताइएगा। अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में। Still then bye bye and take care all.